नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। दोस्तों, वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इंग्लैंड 11 वर्सेस स्कॉटलैंड 11 के बीच जो होगा यूरोपियन क्रिकेट चैंपियनशिप का आज का दिन का चौथा मैच। दोनों टीम अपना पहला मैच हार के आ रहा है, खास करके इंग्लैंड जो मैच हारा था स्पेन के अगेंस्ट, वो बहुत गाइस हारना, हारने वाला मैच नहीं था। आइडियली इंग्लैंड 11 को बहुत बेटर क्रिकेट खेलना चाहिए जितना इन्होंने खेला था। होप ये मैच आपके लिए और इंग्लैंड 11 दोनों के लिए अच्छा जाएगा, क्योंकि मैं डेफिनेटली ये मैच एक थोड़ा सा इन फेवर इंग्लैंड 11 बनाना पसंद करूंगा। बट दोनों टीम ने लास्ट मैच में छः छः बॉलिंग ऑप्शंस यूज़ किया था, तो जो इंपॉर्टेंट बॉलर है वो भी सोचना पड़ेगा हमें, दो ओवर वाले बॉलर। तो ध्यान से आप वीडियो अंत तक देखो, पसंद आए तो लाइक कर देना। अगर आप चैनल में न्यू हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो वीडियो, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो और ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम, क्योंकि जो demo teams final update exchange 22, जैसे कि आज भी मॉर्निंग में हमारे वोमेंस वाला मैच बहुत अच्छा था, लास्ट डे भी वोमेंस वाले मैचेस बहुत अच्छे चल रहे थे हमारे। तो एक्सचेंज 22 में खेलना, कुबेरा डुओ पे खेलना चाहते हो आप लोग, अगर नहीं पता है तो भी आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, हम लोग सीख लेंगे अपने से, ठीक है ना। तो डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से टेलीग्राम आप ज्वाइन हो सकते हो, बेस्ट होगा। कमेंट सेक्शन वाले लिंक से भी टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो और चाहो तो सर्च कर सकते हो एट द रेट लगा के @teamsfdf टेलीग्राम पे जाके। बट अगर सर्च करना है तो केयरफुल एग्जैक्ट यही लिखना। तो इस मैच के analysis में मैं आता हूँ। 9 बजे इंडियन टाइम मैच स्टार्ट होगा, एक सौ से एक सौ दस रन एवरेज को। देखो बैटिंग ट्रैक है, एकदम आइडियल बैटिंग ट्रैक है, जहाँ पे चौके से भी ज़्यादा छक्का लगता है, रीज़न बाउंड्री हद से भी ज़्यादा छोटा है। दोस्तों अगर इंग्लैंड 11 से हम लोग देखेंगे तो बेस्ट कौन रहेगा? देखो हैरिसन वार्ड को कोई नहीं लेने वाला इस मैच में आई थिंक, क्योंकि आप ले सकते हो, ये बहुत ही कमाल के प्लेयर है। मैं नीचे रिकॉर्ड बताऊंगा, लास्ट ईयर के one of the leading run getter थे गाइस डैन लिंकन और हैरिसन वार्ड, दोनों अच्छे क्रिकेटर हैं। टॉम बेवन स्ट्राइक अच्छे से करा लेंगे, तो इनका बहुत ज़्यादा डिपेंड है टॉप 3 के ऊपर। उसके बाद थोड़े से हिट और मिस नेचर के मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन, स्टिल एंडी रिस्टॉन आपको 2 ओवर दे रहा है बॉलिंग से, बैटिंग से हिटिंग करा रहा है तो रख लेना। सैम पियर्स बैट बॉल दोनों करा लेगा तो रख सकते हो। और उसके बाद जो प्लेयर्स है ना, मैं हमेशा मानूंगा अगर बॉल फर्स्ट हुआ मुंगो रसेल पंत पिक है। देखो एक आधा मैच खराब जा सकता है, बट बॉल फर्स्ट हुआ मुंगो रसेल को जरूर ट्राई कर सकते हो। और अगर बॉलिंग सेकंड हुआ तो एलेक्स रसेल खराब पिक नहीं होगा, क्योंकि एलेक्स रसेल लेग स्पिनर है और लेग स्पिनर हमेशा विकेट निकाल के जाता है। फर्स्ट मैच में इनका लाइन लेंथ अच्छा नहीं था, सब बॉल शॉर्ट गिर रहे थे, बट प्लेयर अच्छा है। Opening bowling T Dennis, Alex Russell, M Mungo Russell. Death में कौन? एम रसेल, एस पियर्स और गाइस ए रिस्टॉन करते हुए दिखेंगे। ये इनके लास्ट के रिकॉर्ड है, जहाँ से आपको डैन लिंकन का रिकॉर्ड दिख रहे हो ना, 42 का एवरेज से लास्ट ईयर रन था इनका, और वहीं पे हैरिसन वार्ड का 43। दोनों ने बहुत अच्छा क्रिकेट खेला था, हैरिसन वार्ड और डैन लिंकन। मैं मानता हूँ कि दोनों आपकी टीम में होना चाहिए। टॉम बिवान सिर्फ और सिर्फ बैट फर्स्ट सेकंड इनिंग्स में चाहो तो ड्रॉप रोटेट कर सकते हो।
Henry Riston bat ball दोनों से पॉइंट दे सकता है, लास्ट ईयर भी सेम था। सैम पियर्स एक रॉ विकेट टेकर और फ़र्स्ट मैच में एक लौता विकेट इनको मिला था। बाकी ये प्लेयर्स है, एलेक्स रसेल का भी परफॉर्मेंस अच्छा था, सिर्फ़ चौदह मैच में उन्नीस विकेट निकाले थे लास्ट सीजन। लेग स्पिनर है, हमेशा मैं प्रेफर करता हूँ एक लेग स्पिनर को रखना। और मुंगो रसेल नॉर्थहैम्पटनशायर सेकंड इलेवन से खेल के आ रहा है। लास्ट के पाँच मैच पे इनका विकेट था अदर टी ट्वेंटी में। प्लेयर खराब नहीं है गाइस, एक आधा मैच खराब जा सकता है, बैक कर सकते हो अच्छे प्लेयर्स को। स्कॉटलैंड इलेवन देखोगे तो बहुत सारे बॉलिंग ऑप्शन यूज़ कर करते हैं गाइस हमेशा। जैक जर्विस इनमें से प्रमुख प्लेयर है जो बैट बॉल दोनों से पॉइंट देगा। मैं ओलिवर हैरिस और लियम नेलर से मैं लियम नेलर को प्रेफर करूंगा। इन्होंने अच्छा क्रिकेट खेला है ओवरऑल अगर देखोगे, एक आधा इनिंग्स खराब था बट बड़े बड़े शॉट्स लगाते हैं। तैमूर ने सत्रह का अच्छा स्टार्ट मिला था। केस सज्जाद देखो यार मिडिल ऑर्डर में खेल रहा है, मिडिल ऑर्डर में खेल खेल के ना इतना बड़ा स्कोर 47 जैसा स्कोर हर बार बनाना मुश्किल है। इन्होंने अब तक दो स्कोर बना था, 47 आज का और इससे पहले 55 रन। फिलहाल ये बॉलिंग करा नहीं रहा है तो कैसे हम लोग इनको ऊपर ट्रस्ट कर सकते हैं। जैक होगत गाइस, होगत आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि कंसिस्टेंटली अगर देखोगे तो टीम जैसा भी परफॉर्मेंस करे ये ज़्यादा रन भी देते नहीं और विकेट भी निकाल लेते समाओ। अलेस्टर इवेंस थे लास्ट मैच में दो विकेट निकाला था, ऊपर से ये कैप्टेंसी करा रहा है, कैप्टेंसी करा रहा है मतलब कुछ भी कराएगा, जिसके कारण एड्रियन नील से इन्होंने बॉलिंग ही नहीं कराया था। तो गाइस एलेस्टर इवेंस को फिलहाल तो रखना पड़ेगा, बट डिफेंशियल जाना है तो एड्रियन नील और बी कुड़ी, बी कुड़ी बहुत ही अच्छे बॉलर है, परफॉर्मेंस खराब था लास्ट मैच में बट प्लेयर अच्छा है, ट्राई कर सकते हो। नीचे से उजैर शाह अगर खेलता है तो एक विकेट टेकिंग ऑप्शन है, आप रख सकते हो। लियस डोनल भी खेलेगा तो बॉलिंग डालेगा। ओपनिंग बॉलिंग बी कुड़ी, जे होगत, एलेस्टर इवेंस। डेथ में कौन? A Neil, Alistair Evans, B Coody, J Hogarth. Guys ये इनके पास के रिकॉर्ड है, आप अगर यहाँ पे आके देखोगे ना, मैं जिनका रिकॉर्ड दिखाना पसंद करूँगा आपको वो रहेगा गाइस कौन, बी कुड़ी। बी कुड़ी का रिकॉर्ड कहाँ आ गया यहाँ पे फिलहाल मिलने, ये रहा। ससेक्स से खेल के आ रहा है, तीन एक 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 तीन विकेट। प्लेयर खराब नहीं है, एक आधा मैच खराब जा सकता है, इनके ऊपर बिलीफ रख सकते हो। एलेस्टर इवांस सबको पता है टी ट्वेंटी आई खेलते स्कॉटलैंड के लिए खेले थे, फिलहाल रिटायर्ड है, पैंतीस मैच में इकतालीस विकेट है। डेफिनेटली ये जो प्लेयर्स है ना ये अच्छे खासे पॉइंट्स आपको दे सकता है। गाइस ये मैच भी थोड़ा सा तो जरूर रिस्की रहेगा, बट मैं प्रेफर करूंगा कि इस मैच में आप थोड़ा सा दिमाग से खेलो, क्योंकि दोनों टीम बहुत सारे बॉलिंग ऑप्शंस यूज़ कर रहा है, तो जो प्रमुख प्लेयर है या फिर अगर बॉलिंग फर्स्ट हो रहा है तो इनके जो भी टीम बॉलिंग फर्स्ट करेगा उसके एक्स्ट्रा बॉलर ट्राई कर सकते हो। और सैम पियर्स फिलहाल है हमारे पास, रिस्टॉन है हमारे पास, दोनों बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। मुझे इनका ना बैटिंग यूनिट अच्छा लगता है, इंग्लैंड का बैटिंग यूनिट अच्छा है, बट के सज्जाद को फिलहाल तो मैंने रखा, बैट फर्स्ट स्टिल ट्राइबल है, बट सेकेंड इनिंग्स में अगर बैटिंग होता है इनका तो एक्स्ट्रा बॉलर इसके और या फिर ए रिस्टॉन जैसे प्लेयर को आप जरूर यूज़ कर सकते हो, ख़राब नहीं होगा, क्योंकि देखो ए रिस्टॉन आपको बैट बॉल दोनों से पॉइंट देगा। एलेक्स रसेल अगर बैटिंग बॉलिंग सेकंड हुआ तो ट्राई कर सकते हो, एक leg spinner wicket taking option हमेशा रहता है। अगर आपको सेकंड इनिंग से इनके किसी बॉलर को लेना है, क्योंकि इनका बैटिंग यूनिट अच्छा है और बैट फर्स्ट ये बड़े स्कोर कर सकते हैं, तो गैस ए एम जो भी है नाम इनका फ़िलहाल मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ। तो इस बंदे को आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो, मुंगो रसल, अगर बॉलिंग फ़र्स्ट हुआ इंग्लैंड इलेवन का। तो ये रहेगा दोस्तों मेरा फ़िलहाल अपडेट इस मैच का। कोई भी और अपडेट होगा, फाइनल अपडेट, डेमो टीम वगैरह टेलीग्राम पे शेयर होते रहेगा। पर्सनली खेला तो जरूर शेयर करूंगा, अदरवाइज अदर्स अपडेट आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you yes, मिलते हैं मैच टाइम पे।